Hello friends, welcome to Studybuzz. तो आज हम लोग पहुंच चुके हैं डे 29 में ऑफ आवर 50 डे चैलेंज। कितने लोग भाई इस पूरे चैलेंज को सीरियसली कर रहे हैं, नीचे कमेंट में मुझे जरूर बताना, ताकि भाई हमें भी मोटिवेशन मिलते रहे। तो आज हम देखते हैं क्या क्या हमारे डेली टारगेट्स है जो हमें आज रात तक अचीव करने हैं। So my name is Saurabh Kothari, let's start. तो सबसे पहले आज का हमारा पॉजिटिव मोटिवेशन क्या है? Small actions repeated consistently create remarkable results. ऐसा नहीं होता कि कोई इंसान एक दिन में इंटेलिजेंट या जीनियस हो जाता है। आप धीरे धीरे एफर्ट लगाते हो, अपने इंप्रूवमेंट की तरफ फोकस करते हो एंड ऑटोमेटिकली आपको रिजल्ट दिखने लगते हैं। जैसे आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिन्होंने one day at a time लिया होगा, डेली का target अचीव किया होगा, चैलेंज को एक्सेप्ट किया होगा एंड आज आपको अपने अंदर एक बहुत ही ज्यादा एक्सपोनेंशियल इंप्रूवमेंट दिख रहा है। तो अगर आपको लगता है कि ये लास्ट जो 29-30 डेज रहे हैं इसमें आप काफी ज्यादा डिसिप्लिन्ड हुए हो, काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट आया, तो नीचे कॉमेंट करके मुझे जरूर बताना। एंड अगर हम आज के टारगेट की बात करें तो भाई सबसे पहले परमुटेशन कॉम्बिनेशन की अगर आपने वीडियो नहीं देखी है वही आपको कंटिन्यू करनी है, क्योंकि भाई अभी तक हमने भाई वो चीज अच्छे से नहीं कंप्लीट करी है। परमुटेशन कॉम्बिनेशन की हमें डिटेल में प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो वीडियो देख ली है तो डायरेक्ट प्रैक्टिस कर सकते हो, वीडियो नहीं देखी है तो पहले इसको कंप्लीट करेंगे। LRDI Verbal में अभी हमें फोकस करना है प्रैक्टिस के ऊपर। तो क्या क्या चीज आज आपको प्रैक्टिस करनी है? 4 आपको वेन डायग्राम्स के क्वेश्चन लगाने हैं, 50 आपको पीएनसी के क्वेश्चंस और लगाने हैं। Verbal में आज आपको सेक्शन नहीं देना, क्योंकि आज हम CAT का फुल लेंथ मॉक टेस्ट 4 लिखेंगे एंड इस मॉक का एक प्रॉपर एनालिसिस करोगे, देखोगे क्या गलतियां हैं एंड आपका क्या स्कोर बना है। कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूट जो आप फॉलो करते हो उसका आप मॉक टेस्ट लगा सकते हो। अगर आपके पास मॉक्स नहीं है तो हमारे खुद के स्टडी बस के all India national level mock launch हो चुके हैं, जिसमें आपको 30 national level full length mocks मिलते हैं, सेक्शनल टेस्ट मिलते हैं। तो अगर आप उसमें एनरोल करना चाहते हो हमारी वेबसाइट studybuzz.co.in से जाके परचेज कर सकते हो। एंड जो आप यहाँ पे मॉक दे दोगे उसके बाद इस वीडियो के नीचे आके आपको कमेंट करना है क्या आपका स्कोर आया है एंड क्या परसेंटाइल बनी है। परसेंटाइल आप अपने कोचिंग के हिसाब से नहीं देखोगे, आपको मैं लास्ट ईयर का CAT का एक्चुअल डेटा दिखा रहा हूं, क्योंकि भाई कोचिंग में जो होता है आपकी परसेंटाइल ऊपर नीचे होती रहती है based on number of students. तो आप वहां पे अपना एब्सोल्यूट स्कोर देखोगे एंड बेस्ड ऑन दैट आपकी क्या परसेंटाइल बन रही है वो इस वीडियो के नीचे कमेंट करोगे। जैसे लास्ट ईयर 75 मार्क्स पे 98 परसेंटाइल थी, 84 मार्क्स पे 99 परसेंटाइल थी, 49 मार्क्स पे 90 परसेंटाइल थी, 42 मार्क्स पे 85 परसेंटाइल थी एंड 36 मार्क्स पे 80 परसेंटाइल थी। तो बेस्ड ऑन दिस आपकी क्या परसेंटाइल बन रही है नीचे कमेंट जरूर करना। आई होप आप ये पूरी जर्नी एंजॉय कर रहे हो। हमारे मॉक टेस्ट, सेक्शनल टेस्ट काफी ज्यादा इंक्रीज हो रहे हैं, सिलेबस हमारा थोड़े टाइम में फिनिश हो जाएगा, उसके बाद फुल लेंथ हमारी प्रैक्टिस चलने वाली है। तो ये 50 डे चैलेंज को इसी तरह से फॉलो करते रहना एंड एक कॉम्प्रिहेंसिव CAT की प्रिपरेशन आपकी हो जाएगी। So all the very best, thank you so much and take care.